पुर्वजों के समय से नंदी है पर मोंगराबान बनने के बाद लोगों को काफी परिसानी हो रहा है करीब 25 गाउं के लोग इस नंदी से प्रभावित है ये मुद्दा मेरा है मैं भान साहू ये समुदाय मेरा है इस नदी से पुलिया ना होने के कारण बहुत दिक्कत है पहले बारिस में दिक्कत होती थी जाने के लिए अभी तो जब से मोंगरा बैराज बना है तब से रेगुलर पानी भरा रहता है इस कारण धर आने जाने से बहुत परिसानी होती है पूरा जंगली जंगल एक दो बच्चे जा नी सकते गुरुप होकर बच्चे जाते हैं इस नंदी से 25 गाउं के लोगों का आने जाने का मूख्य मारग है खास दोर पर इस्कूली बच्चों के लिए काफि दिक्कत आती है इस मुद्दों पर इस्थानी समचार में कई बार आया लेकिन यहां के जन प्रतनीधी सरकार में बेठे लोगों के तक नहीं पहुँच पाई जो हमारा जो रिलेशन है इधर महरास्टा से जुड़ा हुआ है और लड़किया भी आपन रिष्टा भी ने जुड़ पाता है उधर से क्योंकि आने जाने में परिशारी होती है आपने सरकार के पास कोई मांग की? हाँ अपन गराम सुराज में भी दिये थे कलेक्टर के पास भी दिये थे और मोंगरा वेराज में जब उधगाटन करने आया था मुख्यमंत्री वहाँ भी दिये थे आज तक कोई सुनवाई नहीं आई डोड़के गाओं के लोगों को दस साल से मैं जानती हूँ कि नदी में पूल निर्मान की समस्या को लेके कई अधिकारी कर्मचारियों को आवेदन देती हुए थ्यक चुके हैं इसलिए मैं इस वीडियो को बनाई हूँ कि इस नेटवर्क के माध्याम से एवां और अन्येव नेटवर्क के माध्याम से इस नदी पर पूल निर्मान करने में मदद मिलें जिला कलेक्टर असोक अगरवाल का नमबर है 9425203199 इस नमबर पर काल करें और दबाव बनाएं मैं भान साहू 36 गार्ड इंडिया अनहाट के लिए